Hello friends, INVESTFOREVER में आपका एक बार फिर से स्वागत है। देखिए, हम स्टॉक से रिलेटेड डेली बात करते ही है, किसी ना किसी स्टॉक पर्टिकुलर स्टॉक से रिलेटेड या बहुत सारी चीज़ों से रिलेटेड बातें करते हैं। बट आज की जो वीडियो है, जैसे कि थंबनेल में आपने देख ही लिया है, प्योरली होगी निफ्टी के व्यू के ऊपर कि कितना मार्केट और गिरेगा। ओके, निफ्टी अगर हम बात करें तो देखिए कुछ भी नहीं यहाँ गिरता हुआ नजर नहीं आया, sixty three percent, sixty three points यहाँ गिरता हुआ नजर आया। बट अगर हम बात करें हमारे शेयर काफी सारे गिरते हुए नजर आए, ऐसा क्यों होता है वो भी आपको पता चल जाएगी। और बात करें कितना और गिर सकता है, क्योंकि देखिए कल जब हम मार्केट में थे, कल हमने यहाँ पर वीडियो बनाई थी पहली अपनी, यहाँ पर ये वीडियो बनाई थी, तो मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया था कि मैं यहाँ पर कन्विक्ट नहीं हूँ, मुझे लग रहा है मार्केट में और गिरावट होगी। और आज के दिन में हम देखें तो मार्केट में देखिए गिरावट अच्छी खासी हुई। स्टार्टिंग में मॉर्निंग में यहाँ पर अच्छा खासा प्रॉफिट दिख रहा था, फिर ऊपर से नीचे आया और लगभग अच्छा खासा प्रॉफिट लॉस में यहाँ पर कन्वर्ट होता हुआ नजर आया। वो मुझे पता ही था, मुझे लग ही रहा था कि ये लॉस में आएगा, सुबह मैं तैयार था उसके लिए। सो not an issue. तो हमें क्या करना है वो भी हम बात करेंगे और बात करेंगे कि कितना गिर सकता है। बट बिफोर the video में आगे बढ़े, रिक्वेस्ट करूंगा आप हमारे चैनल जो कि आपका खुद का चैनल है INVESTFOREVER, इसे सब्सक्राइब करें, शेयर करें फैमिली फ्रेंड्स के साथ, ताकि इस तरीके की वीडियो डेली बेसिस पे मिलती रहे। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करिए और दूसरे वीडियोस को जाके यहाँ पर देखिए, सीखिए। सीखने से आपको नॉलेज मिलेगी और नॉलेज के बेसिस पे आप खुद प्रेडिक्ट कर पाएंगे। जैसे कि मैंने प्रेडिक्ट कर लिया कि मार्केट मंडे से गिरने वाली है तो मंडे से गिरी। मैंने प्रेडिक्ट किया कि आज मार्केट ऊपर जरूर गई है बट सेकंड हाफ में नीचे आएगी, तो वैसे नीचे आई। तो इस चीज से आप भी अगर मार्केट में रहेंगे, सीखेंगे तो अच्छा खासा आपको नॉलेज मिलती हुई नजर आएगी और आप भी प्रेडिक्ट कर पाएंगे, फिर उसके अकॉर्डिंगली आप बिहेव कर पाएंगे। तो आइए वीडियो की तरफ चलते हैं, जानते हैं कि क्या हमें अब करने की जरूरत है और कितना मार्केट गिर सकता है। तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और हमारी पेड सर्विस चाहिए तो यहाँ नीचे डिस्क्रिप्शन में नंबर है, कांटेक्ट कर सकते हैं। और अगर आपको कोई क्वेरीज है तो आप यहाँ पर किसी भी वीडियोस पे जाके कमेंट करिए, मैं हर एक कमेंट का रिप्लाई जरूर देता हूँ। तो आइए वीडियो की तरफ चलते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे निफ्टी। निफ्टी की अगर हम बात करें तो देखिए आज के दिन में यहाँ पर सिक्सटी थ्री पॉइंट्स की गिरावट नजर आई है। बट अगर हम देखें तो बहुत सारे दिग्गज शेयर यहाँ पर गिरते हुए नजर आए हैं। ओके, यहाँ पर ये अगर बात करें फार्मा शेयर यहाँ पर गिरते हुए नजर आए, एज वेल एज यहाँ पर कुछ और पर्टिकुलर शेयर्स है वो यहाँ पर गिरते हुए नजर आए। तो क्या हमें बेच देना चाहिए, क्या निकल जाना चाहिए, क्या ये सॉल्यूशन है? तो देखिए मार्केट में सबसे पहले तो एक बात बताना चाहता हूँ, अगर रहोगे नहीं तो फिर कोई, अगर आप सोचेंगे कि इस लेवल पर बेच दूंगा, इस लेवल पे खरीद लूंगा, तो वो कोई नहीं जान पाता। ओके, यहाँ पर प्रेडिक्शन किया जाता है, इसलिए यहाँ पर स्पेकुलेटर कहा जाता है। जो हम ट्रेडिंग करते हैं, स्विंग ट्रेडिंग करते हैं कुछ भी, तो इसे स्पेकुलेशन भी कहा जाता है कहीं ना कहीं। और दूसरी बात है, on the basis of chart भी हम यहाँ पर डिसाइड करते हैं। तो इसलिए हमेशा याद रखिए मार्केट में बने रहिए, बट टाइम से कोई एक पर्टिकुलर स्टॉक्स है तो उसमें एग्जिट करना भी यहाँ पर शुरू करिए। क्यों? क्योंकि वहां पर अपना प्रॉफिट आपका एक बार कवर ऊपर होता नजर आएगा।
और चाहे कितना भी बेहतरीन स्टॉक्स हो, ओके, वो यहाँ पर नीचे गिरता ही है। इस चीज को याद रखिएगा। अगर आप सोचेंगे नहीं गिरेगा ऊपर ही जाता रहेगा, तो आपके साथ में एक बहुत सारे यहाँ पर एग्जाम्पल है। आईआरसीटीसी, आप सोच रहे थे आईआरसीटीसी कभी नहीं गिरेगा, यहाँ पर आज के दिन देखिए यहाँ पर कितने किस स्पीड से यहाँ पर गिरा है। ओके, यहाँ पर आ, लोगों के बहुत सारा मतलब 1500 पॉइंट्स यहाँ पर नीचे गिरता हुआ नजर आया और लोग यहाँ पर अटक गए हैं, बट कोई इशू नहीं है। इसके अलावा और भी बहुत सारे यहाँ पर एग्जाम्पल है। आईएक्स की बात करें, आईएक्स एक दिग्गज स्टॉक है। ओके, आज भी देखिए टेन परसेंट ऊपर खुला, बट स्टिल यहाँ पर नीचे आता हुआ दिखाई दिया। छह रुपए का यहाँ पर केवल प्रॉफिट होता हुआ नजर आया। लोगों ने ए एम ओ लगाया होगा, आफ्टर मार्केट ऑर्डर लगाया होगा दस परसेंट पे, वो भी यहाँ पर देखिए जरूर फंसे होंगे काफी लोग। काफी लोग यहाँ पर स्मार्टनेस दिखाते हैं, बट ए एम ओ लगाने की जरूरत नहीं होती, सिंपल वेट एंड वॉच करना होता है और जो हमें मिलना होता है वो हमें मिलेगा और जो नहीं मिलना होता वो नहीं मिलेगा। इसके अलावा बहुत सारे ऐसे स्टॉक्स हैं जो आपको समझ में आएंगे। तो इसलिए निफ्टी अगर देखें तो सिक्सटी पॉइंट्स गिरी है और यहाँ पर हमारे स्टॉक्स टेन टेन परसेंट यहाँ पर करेक्ट होते हुए नजर आया। तो क्या करना चाहिए एग्जैक्टली? तो देखिए सिंपल सी बात ये है, पहली बात तो यहाँ पर टाइम से एग्जिट करना भी सीखिए, ओके, टाइम से अपना प्रॉफिट बुक करना सीखिए। और नहीं हो रहा है ना तो यहाँ पर एक कम से कम थोड़ा बहुत पैसा हमेशा, जब एक अच्छी खासी रैली स्टॉक्स में हो जाती है ना किसी में, तो मैं बात नहीं कर रहा हूँ निफ्टी की, मैं बात नहीं कर रहा हूँ किसी मिड कैप स्मॉल कैप की, मैं बात कर रहा हूँ आपके खुद के स्टॉक्स की जो आपके पास है। अगर उसमें एक अच्छी खासी रैली हो गई है तो उसमें धीरे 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 थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग करना शुरू करिए। उससे क्या होगा, इससे जब भी मार्केट यहाँ पर गिरेगी तो उसी पैसों को आप दोबारा री इन्वेस्ट कर पाएंगे और जब ये दोबारा ऊपर जाएगी तो अच्छा खासा पैसा बनता हुआ नजर आएगा। अब बात करते हैं यहाँ पर व्यू पे, तो यहाँ पर आपको बताना चाहता हूँ, देखिए मार्केट एक अच्छे खासे सपोर्ट लेवल शायद लेती हुई नजर आ सकती है। एक वीक की अच्छी खासी गिरावट हो चुकी है, लगा नहीं है कि इतना गिरावट हुई है और बहुत सारे स्टॉक्स ऐसे हैं जिन्होंने अपना बेस क्रिएट कर लिया है। बेस क्रिएट करने का मतलब है कि उसी ट्रेड पे अगर वो गिरेंगे ना तो वहां पर ही आके रुक जाएंगे और उसी से यहाँ पर ऊपर की तरफ जाते हुए नजर आएंगे। स्टॉक से रिलेटेड भी एक पर्टिकुलर वीडियोज में बनाऊंगा, अलग अलग स्टॉक से रिलेटेड, तो स्टे ट्यून्ड रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, शेयर भी करिएगा। बट कहने का मतलब क्या है, कहने का मतलब सिंपल ये है कि यहाँ पर या कुछ स्टॉक्स से रिलेटेड यहाँ पर बेस बना दिया है, उन स्टॉक्स की तरफ नजरें बनाई है, उन्हें यहाँ पर बाइंग करने की कोशिश करें और जब वो ऊपर जाएंगे तो बेहतरीन बीस से तीस परसेंट चालीस परसेंट का प्रॉफिट दोबारा होता हुआ नजर आएगा विद इन अ सिक्स मंथ। तो ऐसे ही आप यहाँ पर चूज किया करें। और यहाँ पर अगर बात करें तो देखिए थोड़ी सी गिरावट और नेक्स्ट वीक हो सकती है। अगर हम बात करें दिवाली की, तो दिवाली है चार तारीख को। चार तारीख की बात करें तो यहाँ पर चार तारीख पड़ता है नेक्स्ट टू नेक्स्ट वीक, तो पूरा ये जो वीक है ना इसमें एक अच्छी खासी गिरावट हो सकती है और अच्छा खासा यहाँ पर पैसा अभी दोबारा जा सकता है, तो उसके लिए तैयार रहिएगा। अगर आप बात करें NIFTY 50 की क्यों नहीं गिर रही है, तो देखिए निफ्टी में अलग अलग तरीके के स्टॉक्स होते हैं। तो यहाँ पर अगर हम बात करें निफ्टी बैंक्स की, तो निफ्टी बैंक आप यहाँ देख सकते हैं, निफ्टी बैंक यहाँ पर आज के दिन में भागता हुआ नजर आया है, कितना एक परसेंट लगभग। ओके, निफ्टी पीएसयू की अगर हम बात करें तो निफ्टी पीएसयू यहाँ पर काफी कुछ स्टॉक्स यहाँ पर भागते हुए नजर आए। तो ये चीजें क्या बताती है, इसका मतलब सिंपल ये होता है कि यहाँ पर जंप है, थोड़ा सा यहाँ पर कोई कोई ना कोई सेक्टर निफ्टी को सपोर्ट किए रहता है, तो आपका इंडिविजुअल स्टॉक्स आपके पास कौन सा है वो आपको यहाँ पर डिसाइड करना पड़ेगा। तो अगर हम यहाँ पर बात करें तो देखिए NIFTY 50 में इतनी गिरावट नहीं होगी, बट निफ्टी अगर बात करें मिड कैप और स्मॉल कैप वहाँ पर ज़्यादा गिरावट होती हुई नजर आएगी। क्यों होती हुई नजर आएगी? तो उसके पीछे सिंपल रीजन ये है कि यहाँ पर अगर हम बात करें बैंकिंग, बैंकिंग यहाँ पर अब भागती हुई नजर आ रही है। जैसे कभी यहाँ पर IT भागते हुए नजर आ रहे थे, ऐसे यहाँ पर बैंकिंग भागते हुए नजर आ रही है। आप देखेंगे कोटक महिंद्रा, आईसीआईसीआई बैंक, ये सारे के सारे एक नया लेवल बना रहे हैं। और यहाँ पर टारगेट की बात करें तो यहाँ पर देखिए एक अच्छा खासा टारगेट 49,000 रुपीज का बनता हुआ नजर आ रहा है यहाँ पर कप विद हैंडल पैटर्न के हिसाब से। तो इस चीज को थोड़ा सा समझने की जरूरत है। तो कहने का मतलब क्या है? कहने का मतलब है कि अभी निफ्टी बैंक अगर चलता रहा इसी तरीके से अच्छी खासी यहाँ पर रैली बनाता रहा, क्योंकि रिजल्ट अच्छे खासे आ रहे हैं। बैंक ऑफ महाराष्ट्र के रिजल्ट कल अच्छे आए, इसके अलावा बात करें आज फेडरल बैंक के अच्छे रिजल्ट आए, तो ये सारी सपोर्ट, ये सब कुछ इस पर्टिकुलर शेयर को ऊपर की तरफ ले जा सकती है। अब आईसीआईसीआई के कल रिजल्ट है वो डिसाइड कर देगा कि यहाँ पर किस तरीके से ये जाएगा, फिर कोटक महिंद्रा बैंक के रिजल्ट। तो इस तरीके से ये प्लस में अगर बात करें कुछ फाइनेंशियल सेक्टर, अगर जैसे कि हमने यहाँ पर आपको श्रीराम ट्रांसपोर्ट यहाँ पर कुछ दिन पहले बताया था और अच्छा खासा, और यहाँ पर देखे तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर आपको खरीदवाया था और आज की डेट में देखे तो अच्छा खासा गेन यहाँ पर नजर आ रहा है। तो कहीं ना कहीं निफ्टी फाइनेंशियल्स, ओके, निफ्टी के कुछ ना कुछ सेक्टर यहाँ पर आपको सपोर्ट देते हुए नजर आते हैं, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर आपको जंप मिलती हुई नजर आएगी। अगर एक सेक्टर यहाँ पर अगर आप देखेंगे IT गिरता हुआ नजर आ रहा है, तो एक पर्टिकुलर सेक्टर यहाँ पर उठता हुआ नजर भी आ रहा है। अब यहाँ पर क्या हो सकता है, यहाँ पर ये हो सकता है कि शायद यहाँ पर ये सब चीजें अब दोबारा से कुछ पर्टिकुलर जैसे सेक्टर यहाँ पर बहुत नीचे आ गए हैं, तो शायद यहाँ पर से ऊपर ऊपर की तरफ मूव करना शुरू कर सकते हैं। तो यहाँ पर NIFTY MIDCAP में अगर हम देख लेते हैं तो NIFTY MIDCAP में ज्यादा गिरावट दिखाई देती है। क्यों गिरावट दिखाई देती है? क्योंकि ये ज्यादा तेज, अगर निफ्टी NIFTY 50 इतनी तेज नहीं भाग रही थी जितना निफ्टी यहाँ पर मिड मिड कैप भाग रहा था। जिस तरीके से मिड कैप ने यहाँ पर रैली बनाई थी वो एक काबिले तारीफ थी, वो एक देखने वाली थी। तो इस चीज को थोड़ा सा ध्यान दीजिए। अब जितना भागा है उसी हिसाब से यहाँ पर देखिए करेक्ट भी होता हुआ नजर आएगा। और यहाँ पर भी देखिए एक सपोर्ट बनता हुआ नजर आ रहा है। मुझे एक दो दिन की और गिरावट नजर आ रही है कि एक दो दिन यहाँ पर और गिर के एक ये सपोर्ट लेवल ले, लेता हुआ नजर आएगा या फिर नीचे का ये सपोर्ट लेता हुआ नजर आएगा। तो शायद अभी और 300, 400, 500 पॉइंट की गिरावट हो सकती है, तो उसके लिए थोड़ा सा भी रेडी रहिए, ओके। और यहाँ पर पैसे रेडी रखिए ताकि आप यहाँ पर इस फा-, इसका फायदा उठा सके और उन सेक्टर की तरफ ध्यान दीजिए, उन स्टॉक्स की तरफ ध्यान दीजिए जिन्होंने बेस क्रिएट कर लिया है, उससे नीचे नहीं जाएंगे और उसके बाद ये भागते हुए नजर आएंगे। अगर बात करें NIFTY SMALL CAP की तो उसने देखिए यहाँ पर एक सपोर्ट ले लिया है। देखते हैं अगर यहाँ पर से नीचे गिरा तो याद रखिएगा पहला लेवल ये है नौ सौ तिरानवे सौ रुपए का। दूसरे लेवल की बात करें यहाँ पर नौ हजार, नाइन थाउजेंड एटी नाइन आता है और तीसरा लेवल तो फिर सीधे यही आता है जो कि यहाँ पर सपोर्ट लेता हुआ नजर आता है। यहाँ अगर इतनी गिरावट होती है एक हजार पॉइंट्स की तो दोबारा एक अच्छी अपॉर्चुनिटी बनेगी, फिर उसके बाद जब रैली होगी वो भी एक काबिल तारीफ रैली होगी। तो थोड़ा सा यहाँ पर गिर सकता है, थोड़ा सा यहाँ पर शेयर यहाँ पर थोड़ा सा नीचे करेक्ट हो सकता है, तो उसके लिए थोड़ा सा रेडी रहिएगा। तो कहने का मतलब यही है कि आप आपके पास कौन से शेयर है, आपने कौन से शेयर चूज करे हैं उसके ऊपर डिपेंड करता है। इसलिए जब भी अब दोबारा रैली होगी ना तो बेकार स्टॉक्स को निकालिएगा, अच्छे स्टॉक्स में बने रहिएगा, क्योंकि अच्छी जहाँ कंपनी के रिजल्ट आ रहे हैं ना वही आपको अच्छे खासे पैसे बनाते हुए दिखाई देंगे, तो उनकी तरफ ध्यान दीजिए। रिजल्ट पढ़ना सीखिए डेली। मैंने आपको लास्ट टाइम भी बताया था कि रिजल्ट पढ़िए तो अच्छा खासा पैसा बनता हुआ नजर आएगा। रिजल्ट मैं भी रात में पढ़, पढ़ के ही एक बार सोता हूँ, तो इस चीज को थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान दीजिए। ये ये कुछ पर्टिकुलर स्टॉक्स हैं, कुछ के रिजल्ट आने हैं, कुछ के रिजल्ट आ चुके हैं और कुछ स्टॉक्स में यहाँ पर नीचे गिरावट हो चुकी है। अच्छे स्टॉक्स अच्छे लेवल पर मिल रहे हैं, फिर मौका नहीं मिलेगा, जब वो भागेंगे तो आपका अच्छा खासा 20 30 40% का पैसा बनेगा। तो अच्छा सा उन्हें कमा के चुपचाप यहाँ पर निकलिएगा, फिर वेट करिएगा, फिर अपॉर्चुनिटी इसी तरीके से धीरे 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 कंपाउंडिंग हो के पैसा इतना बन जाएगा कि आप उसे रख नहीं पाएंगे। तो थोड़ा सा व्यू यही है कि अच्छे स्टॉक्स में बने रहिए, जिन्होंने बेस तैयार कर लिया है ओके उन स्टॉक्स को खरीदिए। जो स्टॉक्स बहुत ज्यादा गिर चुके हैं उन स्टॉक्स की तरफ ध्यान दीजिए। एरे गहरे कोई भी शेयर मत लीजिए, किसी भी शेयर में किसी भी न्यूज की वजह से, किसी भी चीज की वजह से मत फंसिए। न्यूज बेस्ड बाइंग करना बंद करें, चैनल पे जो बताते हैं वो देखना बंद करें, क्योंकि वो ट्रेडिंग के पर्पज से बताते हैं और यहाँ पर जो हम बताते हैं वो इन्वेस्टिंग और यहाँ पर स्विंग ट्रेडिंग के पर्पज से बताते हैं कि थोड़े टाइम में ही अच्छा खासा प्रॉफिट बनता है वो नजर आए। तो बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन कुछ नहीं है, बट अपने व्यू और सीखने के लिए कि किस तरीके से आप पता लगाए कि मार्केट और गिरेगी, चार्ट को पढ़ना सीखे, हमारी वीडियोस को देखना सीखिए, वीडियोस में सारे शेयर को देखना सीखिए, तब आपको समझ में आएगा। तो बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, हमें सपोर्ट करिए, जितना हो सके शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें, तो इसी तरीके से आप भी नॉलेज अच्छा खासा गेन कर सकते हैं। So thank you so much, God bless.